नमस्कार। युक्तियुक्त तर्क से आपका डिमांड था कि वहाँ से रिलेटेड कैसे प्रश्न आएँगे या वो पोर्शन हमें कैसे पढ़ना है, तो उसके कुछ पोर्शन हमने पढ़े हुए हैं, कुछ प्रश्न भी हम जानते ही हैं, जैसे लगाते हैं तो प्रैक्टिस सेट में सॉल्व करते ही हैं। लेकिन एक प्रश्न आपका आया हुआ है यहाँ पे, जो मैं आपको डेमो दिखाती हूँ कि कैसे वहाँ पे प्रश्न पूछता है। जैसे सच्चाई और असत्यता किसके गुण हैं, truth and falsity is attributes of, मतलब ऐसी कौन से इसमें ऑप्शंस में आपको दिखेगा जिसमें सच्चाई भी होती है और असत्यता भी हो सकती है। तो यहाँ पे देखिए, अब बात करेंगे प्रतिज्ञप्ति की, तर्क की, अभिमत की और वाद विवाद की। देखिए ध्यान से, ये तर्क के जो पोर्शन होते हैं क्वेश्चन के, ये किस प्रकार से हमको उलझाते हैं। एक तो इसके जो टर्म होते हैं, जो ऑप्शन होता है और प्रश्न भी होता है, इतना डिफिकल्ट डिफिकल्ट वर्ड दे देते हैं कि हम समझ ही नहीं पाते। तो जब समझ नहीं पाते तो हमें जो सबसे सुंदर लगता है वही ऑप्शन लगा के चले आते हैं और वो गलत हो जाता है, या हम थोड़ा बहुत जो समझते हैं। जैसे यहाँ पे अगर बात करें प्रतिज्ञप्ति की, तो प्रतिज्ञप्ति क्या होता है, अब यहाँ तो बहुत लोगों ने ये सुना ही नहीं होगा। अगर ध्यान से समझे प्रतिज्ञप्ति को तो एक प्रकार से ये क्या होता है, आप प्रस्ताव देते हैं किसी चीज़ का, उल्लेख करते हैं, मतलब किसी चीज़ का प्रपोजल जो देते हैं उसको इससे रिलेटेड कर सकते हैं प्रतिज्ञप्ति से। दूसरा आपका टर्म है तर्क, तो तर्क आप आर्गुमेंट जानते ही हैं, इसको हमें समझाने की ज़रूरत नहीं है। तीसरा है अभिमत, ओपिनियन, मतलब जैसे आपका ओपिनियन क्या है। अब जैसे अभिमत नहीं समझ पा रहे हैं तो इसकी इंग्लिश देख लीजिए, ओपिनियन पूछते हैं ना कि अपना ओपिनियन दीजिए, मतलब अपने विचार दीजिए। तो ओपिनियन में ज़्यादातर ये होता है कि लोग अपने हिसाब से सही देना देने का प्रयास करते हैं, तो इसमें असत्यता का गुण नहीं होता, तो ये ऑप्शन आप काट सकते हैं। तर्क भी जो देता है उसमें भी असत्यता के गुण नहीं होते, क्योंकि वो एक किसी रीज़न पे देता है, मतलब एक आपकी कंडीशन बेस्ड होता है, उसमें सत्यता नहीं होती, जो कहता है वही होता है उसमें। फिर वाद विवाद, तो वाद विवाद में दो आपके पक्ष होते हैं, एक जो किसी टॉपिक के पक्ष में होता है और दूसरा विपक्ष में होता है। तो डिबेट में भी असत्यता के गुण नहीं होते, डायरेक्टली नहीं कह सकते, कोई बोल रहा है कि असत्य बोल सकता है, लेकिन वो अपने हिसाब से वहाँ पे सही होने का प्रयास करता है, तो ये इसमें भी नहीं होता। अब बचता आपका एक ही, तो आप इसको झट से लगा दीजिए प्रतिज्ञप्ति। लेकिन अगर ध्यान दें कि ये है क्यों, तो प्रतिज्ञप्ति मैंने बताया एक, एक तरह से आप जैसे प्रपोजल देते हैं, किसी चीज़ का प्रस्ताव देते हैं, प्रस्ताव को ही प्रतिज्ञप्ति कह सक कह सकते हैं। ये अनुसंधान में भी आपका होता है, ठीक है। अनुसंधान में भी आप सिनॉप्सिस जो बनाते हो प्रतिज्ञप्ति होता है। यहाँ प्रपोजल जो होता है, प्रपोजल में हम कहते हैं प्रस्तावित है, अब पूरा पूरा नहीं लागू होता, कभी कभी उसमें से चीज़ें क्या होती हैं हटा दी जाती हैं, कभी कभी कोई चीज़ क्या होती है उसमें बढ़ा दी जाती है। तो यहाँ पे प्रपोजल एक ऐसी चीज़ होती है, प्रतिज्ञप्ति एक ऐसी चीज़ होती है जिसमें सच्चाई मतलब सत्यता और सत्यता के दोनों के गुण होते हैं। इसमें आपका जो जीवन वृत्तांत है उसमें भी चीज़ें आ जाती हैं, बहुत सारे संबंधित विवरण आ जाते हैं, संभावित समय, कौन सी पद्धति यूज़ करेंगे, कौन से मेथड से यूज़ करेंगे। तो ज़रूरी नहीं है कि जितना प्रपोजल आप लें सारा वहाँ पे लागू हो जाए। ये प्रपोजल में कई चीज़ें हम काट छाँट करते हैं, तो इसलिए एकमात्र ये ऐसा ऑप्शन है इसमें से जो उसमें सत्यता और सत्यता दोनों के गुण होते हैं, तो आपका आंसर होगा प्रतिज्ञप्ति।